हेलो दोस्तो मैं हूँ अंकत और दोस्तो अगर आपके पास है रेडमी ब्राइंड का मोबाइल तो इस वीडियो को जरूर से पूरा देखना है और दोस्तो नहीं है तो भी इस वीडियो को पूरा देख लेना क्योंकि बाद में आपको क्वाम जरूर रा जाएगा क्योंकि दोस्तो वाज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Redmi Brand Sound BFR MI तीनों नाम एक ही ब्रैंड के हैं तो दोस्तो वाज के इस वीडियो में मैं आपको Redmi Brand के Mobile के Camera की Full Advanced Setting को बताने वाला हूँ और दोस्तो आप उन Setting को एप लाइ करके कि अपनी फोटो में और भी को इंप्रोव कर सकते हूँ और प्रो लेवल की यहां पर फोटो को किलेक कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो जली से चलेंगे हम अपने Mobile की Home स्क्रीन पर और दोस्तो वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सबस्क्राइब कर लेना ऐसी इंट्रेश्टिंग वीडियो देखने के लिए और दोस्तो मोड चुल दी मॉबायल आनंबोक्सिंग सा रिलेटेड तो चलिए चलते हम अपने मॉबायल की होम स्क्रीन पर तो दोस्तो आचके हम अपने Redmi Brand के mobile की Home Screen पर और दोस्तो यहाँ पर हमने camera को open कर लिया है तो जब आप अपने camera को open करेंगे तो आपकी यहाँ पर setting होती है वो यहाँ पर automatic में होती है तो दोस्तो आपको यहाँ पर manual में उसको करना होता है तो दोस्तो चली यहाँ पर चलते हैं इसकी setting में और मैं आपको बता देता हूँ आपको किस कि setting को apply करना है तो दोस्तो पहले हम basic को समझ लेते हैं यहाँ पर देखिए आपको उपर AI का option मिल रहा होगा तो दोस्तो अगर आप इसको on कर देते हैं और आप अपनी photo को click करते हैं तो mobile अपने आप से color को detect कर लेता है और दोस्तो कुस color को यहाँ पर और भी बढ़ा कर यहाँ पर आपको photo को दे देता है तो दोस्तो अगर आप चाहते हैं आपर colors को improve करना तो आप इसको यहाँ पर कर सकते हैं और चलिए चलते हैं यहाँ पर camera की setting में मैं आपको बताऊँगा कि आपको over advance level की setting को कैसे on करना है तो यहाँ पर चलिए चलते हैं setting में और दोस्तो आप यहां से रैसियो को सेलेक्ट कर सकते हैं कितने रैसियो में आपको फोटो को कलेक्ट करना है यहां से आप सेकंड को भी यहां पर सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको तीन सेकंड में फोटो को कलेक्ट करना है पास सेकंड में दस सेकंड में दोस्तो आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा शो grade line तो दोस्तो आपको इसको ओन कर लिए न है क्योंकि जब भी आप photo को click करते हैं तो आप यहाँ पर CD photo को click कर पाएंगे जिससे कि दोस्तो आप जब भी editing करेंगे तो आपको यहाँ पर सहुलियत जाएगे तो दोस्तो यहाँ पर हमने ग्रेड लाइन कोन कर लिया है और दोस्तो आप देख सकते हैं केमरे में कुछ लाइन आ गई है तो दोस्तो इन लाइनों का काम होता है हमारी फोटो को यहाँ पर सीधी कर देती है तो जब भी आप फोटो को क्लेक करेंगे तो आपको इल लाइनों को देख लेना है कि हमारी फोटो सीधी आ रही है आपर नहीं आ रही है और दोस्तो आपको यहाँ पर एक उप्शन देख रहा होगा मूवी फ्रेम तो दोस्तो अगर आप अपने वीडियो में सिनेमेटिक सौट लेते हैं तो दोस्तो आप इसको उन कर सकते हैं जिससे कि आपकी कैमरे का फ्रेम हो जाएगा यहाँ पर मूवी के फ्रेम में तो चलिए यहाँ पर हमें इसको नहीं करना है और दोस्तों आपको यहाँ पर एक option दिखेगा micro का तो दोस्तों दिखिए आप इस पर करेंगे click और दोस्तों आप यहाँ से micro photo को click कर सकती है तो चलिये मैं यहाँ पर click करके दिखा देता हूँ और दोस्तों जब भी आप micro पर click करेंगे तो आपका micro camera यहाँ पर on हो जाएगा और दोस्तो दूर से यहाँ पर बिलर दिखाई देगा लेकिन आप पास उसको लाएंगे object के तरफ तो दोस्तो आपकी photo यहाँ पर अच्छी खेच जाएगे तो चलिए मैं यहाँ पर आपको एक photo को click करके दिखा देता हूँ तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर micro camera की photo है और दोस्तो quality आप देख सकते हैं बहुत अच्छी आई है और चलिए यहाँ पर मैं और भी आपको setting बता देता हूँ और दोस्तो आपको यहाँ पर एक और option मिल जाएगा settings का तो दोस्तो अगर आप आपकी photo में यहाँ पर date या पर mobile किस company का है तो आप इसको सोकनना चाहते हैं तो आप उसको व्योन कर सकते हैं तो चलिए चलेंगे हम यहाँ पर settings में और दोस्तो आपको यहाँ पर option दिखाई दे रहा होगा watermark का तो दोस्तो आप इसको व्योन कर सकते हैं device watermark यहाँ पर आप custom भी watermark बना सकते हैं जैसे अपने नाम का कोई भी तो चली यहाँ पर और भी देख लेते हैं क्या मिल जाता है और दोस्तो कुछ setting में आपको यहाँ पर selfie camera की बता देता हूँ और चली दोस्तो मैं आपको को selfie की setting को यहाँ पर बता देता हूँ और दोस्तो लिपसिंग अच्छी तरह से नहीं हो रही है mobile में कोछ परेशानी जा रही है तो दोस्तो आपको उपर यहाँ पर एक option देख जाएगा AI का तो दोस्तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है इसका यूज क्या है और दोस्तो आपको नीचे एक option देख जाएगा देखे इस star बना हुआ है तो आप उस पर click करेंगे तो आप अपने face को यहाँ पर थोड़ा मोटा भी कर सकते हैं और दोस्तो इसको आप बढ़ा के अपने face को और भी clean दिखा सकते हैं चलिए मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्तो अभी आप face पर देख सकते हैं ऐसा आपको पसीना से दिखाई दे रहा होगा तो यहाँ पर देखे इसको बढ़ाएंगे तो यह बहुत ही clean हो जाएगा तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना clean यहाँ पर face आ गया है तो दोस्तो आप इसको apply करके अपने face को यहाँ पर clean कर सकते हैं और दोस्तो चलिए मैं आपको और भी setting को बता देता हूँ यहाँ पर आप यहाँ पर way कर सकते हैं अगर आपको अपनी eyes को बड़ा दिखाना है तो आप इसको भी कर सकते हैं और दोस्तो आपको यहाँ पर एक option दिख जाएगा filter का और गयर आप अपने photo में filters को apply करना चाहते हैं तो आप filter पर करेंगे click वोर्म वाला देखिए वहां पर रेट्रो यहां पर बहुत सारे न्यार्मल पर आ जाएगे यहां पर बहुत सारे फिल्टर्स मिल जाएंगी तो आप जिसको यहाँ पर कनना चाहें तो कर सकते हैं तो दोस्तों वगार आपको यह वीडियो अच्छ लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों आपको इस चैनल पर मॉबाइल अन्बोक्सिंग से रिलेटेड वीडियोस मिलते रहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ध्यान से वैल आइकन को जरूर से वल पर फ्रेस कर देना जैसे कि अपना काभी भी वीडियो आया तो सीधी आपको नौटिफिकेसन मिल जाए तो चली दोस्तों मिलते हैं किसी ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार